नमस्कार आप देख रहे हैं लाइस्विटीज डॉट इन और मैं हूं अंकिता आई नदर डालते हैं आज दिन भर की बड़ी सुर्खियों पर पट्टा में हाफ मेरिथन का हुआ आयोजन महिला पहलवान गीता फोगार्ट के साथ दोड़े हजारो लोग केनिया की केनल जेकब बनी 10 किलो मीटर वर्ड में महिला विजेता दूसरे स्थान पर रही पूरम सेंग पट्टना पहुंचे तेशपताव यादव का एलान जल्धी गांधी मैदान में करेंगे बड़ी रैली राहुल गांधी और अखिलेश यादव को भी भेजेंगे नियोता युवा राज़त के कारेकरताओं से कई घंटे की मीटिंग राज़त ओफिस में मीटिंग के बाद बोले तेशपताव यादव मैं बिहार की ही राज़नेती करूंगा छप्रा सीट पर फैसला राश्ट्रे अध्यक्ष करेंगे तलाग का मसला निजी है उसे निजी रहने दे NDA छोडने के बाद पहली बार पटना पहुँचे उपेंद्र कुश्वाहा एरपोर्ट पर कारेकरताओं ने किया भव स्वागत बोले जोरदार स्वागत से मुझे और होसला मिला मेरी पार्टी को तोडने की कोशिश की जा रही है पटना में उपेंद्र कुश्वाहा का बयान बिहार और कींद्र सरकार जनता को कर रही गुम्रा चार साल में इन्हें नहीं आई मंदिर की या दिल्ली में अब नहीं बनेगी NDA की सरकार बिहार में खाता भी नहीं खुलेगा दो फर्वरी को बिहार विधानसभा का घेराओ करेगी रालोसपा, पचीस उत्री मांगो को लेकर करेंगी विधानसभा का घेराओ, सिक्षा के मुद्धों पर पार्टी चलाएगी अभ्यान, एक करोड लोगों का हस्ताक्षर जमा कर ट्रक में भेजेंगी सीम हाओ बिहार भर में आज हो रही 64 वी BPSC PT की परीक्षा, 1454 पदों के लिए हो रही परीक्षा, 4 लाग से जादा परीक्षाती हुए शामिल, परीक्षा को लेकर हजिले में मुस्तैद रहा प्रशाशन नवादा में दर्दना, घटना में तीन बच्चों की मौत, अकबरपूर में जोपडी में लगी, आग में जल गए तीन बच्चे, दोकी घटना स्थल परी हुई मौत, एक बच्चे ने इलाज के दौरान पटना में तोड़ा दम बहुत धर्म गुरू दलाई लामा पहुँचे बोध गया, तिबबती मौनेस्ट्री में रुकेंगे दलाई लामा, आट फरवरी तक बोध गया में रहेंगे प्रवास पर, मौनेस्ट्री के आसपा सुरक्षा के हैं बेहत कड़े इंतजा, छप्रा में युवक की हत्या के बाद जमकर बवाल, हत्या के बाद आक रोशित लोगों ने किया हंगामा, आरोपी के घर में भी लगा दी आग, मसौड़ा की मुबारक पुर की है घटना, तो ये थी आज दिन भर की बड़ी सुरकियां, आप बने रहें लाई सुटीज.न के साथ, नमस्कार